देश की राजधानी दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन का आगाज हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रगति मैदान के भारत मंडपम में सभी G20 नेताओं और प्रतिनिधियों का स्वागत किया। इस दौरान पीएम मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक, यूएई की राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, जर्मनी की चांसलर ओलाफ स्कोल्स, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो, संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस समेत तमाम देशों के प्रतिनिधियों का स्वागत किया। इस दौरान पीएम मोदी ने सभी देशों का स्वागत करते हुए अभिभाषण दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा G20 summit में अफ्रीकन यूनियन को स्थायी सदस्यता देने का प्रस्ताव रखा गया। उनके इस प्रस्ताव पे G20 के अन्य सदस्य देशों ने सर्वसम्मति से सहमति जताई। पीएम मोदी के अनुरोध पर अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष ने G20 के स्थायी सदस्य के तौर पर अपनी सीट ग्रहण की।
सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रीकन यूनियन को G20 की स्थायी सदस्यता दी जाए। मेरा विश्वास है कि इस प्रस्ताव पर हम सबकी सहमति है। आगे की कार्रवाई शुरू करने से पहले मैं अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थायी सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता हूं।
आगे पीएम मोदी ने सबका साथ सबका विकास का मंत्र देते हुए कहा कि आज के दौर में दुनिया में अविश्वास का संकट छाया हुआ है, इससे हम सबको मिलकर बाहर निकलना चाहिए।
कोविड 19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है। युद्ध ने इस ट्रस्ट डेफिसिट को और गहरा किया है। जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आए इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं।
इसी के साथ एक बार फिर पीएम मोदी ने आतंकवाद के खिलाफ दुनिया को एक होने की बात कही।
वैश्विक अर्थव्यवस्था में उथल-पुथल हो, नॉर्थ और साउथ का डिवाइड हो, ईस्ट और वेस्ट की दूरी हो, फूड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मैनेजमेंट हो, टेररिज्म और साइबर सिक्योरिटी हो, हेल्थ, एनर्जी और वाटर सिक्योरिटी हो, वर्तमान के साथ ही आने वाली पीढ़ियों के लिए हमें इन चुनौतियों के ठोस समाधान की तरफ बढ़ना ही होगा।
जिस स्थान पर पीएम मोदी ने सभी नेताओं का हाथ मिलाकर स्वागत किया, वहां पीछे एक बड़ा सा चक्र बना हुआ था। ये बेहद खास चक्र है। इसका नाम कोणार्क चक्र है। उड़ीसा के कोणार्क चक्र को तेरहवीं शताब्दी के दौरान राजा नरसिम्हादेव प्रथम के शासनकाल में बनाया गया था। कोणार्क चक्र वही चक्र है जो भारत के राष्ट्र ध्वज में नजर आता है। 24 तिल्लियों वाले कोणार्क चक्र को भारत के राष्ट्र ध्वज में रूपांतरित किया गया है, जो भारत के प्राचीन ज्ञान और उन्नत सभ्यता का प्रतीक है।